इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Rantac Mps LA Oral Suspension एक प्रिस्क्रिप्शन दवा है जिसका उपयोग एसिडिटी, पेट के अल्सर और सीने में जलन के इलाज में किया जाता है। यह एसिडिटी और अल्सर के पेट दर्द या इरिटेशन जैसे लक्षणों से राहत देने में मदद करता है। यह पेट में अत्यधिक एसिड को भी बेअसर करता है और पेट की गैस बाहर निकालने में मदद करता है। Rantac Mps LA Oral Suspension को डॉक्टर द्वारा सलाह दी गई खुराक और अवधि के अनुसार बिना भोजन के लिया जाता है। Dose आपकी कंडीशन और दवा के प्रति आपके रिस्पॉन्स पर निर्भर करेगी। डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधि तक इस दवा का सेवन जारी रखें। अगर आप इलाज को जल्दी रोकते हैं तो आपके लक्षण वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिति और भी खराब हो सकती है। अपनी हेल्थ केयर टीम को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं, क्योंकि वो दवाएं इस दवा को प्रभावित या इससे प्रभावित हो सकती हैं। इसे बताए गए समय से अधिक समय के लिए न लें क्योंकि इसे लंबे समय तक लेना स्वास्थ्य पर हानिकारक असर डाल सकता है। सबसे सामान्य साइड इफेक्ट चाक जैसा स्वाद, डायरिया यानी कि दस्त, कब्ज और एलर्जिक रिएक्शन है। इनमें से अधिकांश अस्थायी होते हैं और आमतौर पर समय के साथ सही हो जाते हैं। अगर आप इनमें से किसी भी साइड इफेक्ट को लेकर चिंतित हैं तो अपने डॉक्टर से बात करें। कब्ज को दूर करने के लिए आपको अपने आहार में फाइबर युक्त खाद्य पदार्थों को शामिल करना चाहिए और हाइड्रेटेड यानी कि भरपूर मात्रा में पानी पीते रहना चाहिए। इस दवा से चक्कर आ सकते हैं, इसलिए जब तक आप यह ना जान लें कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है तब तक ड्राइव या ऐसा कोई काम न करें जिसके लिए मानसिक फोकस की ज़रूरत होती है। यह दवा लेने के दौरान शराब पीने से बचें क्योंकि इससे आपको अधिक चक्कर आ सकते हैं। यदि आप गर्भवती हैं, गर्भावस्था की योजना बना रही हैं या स्तनपान कराती हैं तो इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं। अगर आपको किडनी से जुड़ी कोई बीमारी है तो भी आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए ताकि डॉक्टर आपके लिए उपयुक्त खुराक पर्ची पर लिख सके। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।